ओल इंडिया कॉंग्रेस कमेटी ने देश में बढ़ती महगाई और बेरोजगारी पर केंदर पर निशाना साथा केंदर की गलत नीतियों को इसका कारण बताया साथी कहा कि आर्थिक मंदी के साथ साथ कई मुद्दों को लेकर कॉंग्रेस 14 दिसंबर को दिल्ली में विरोध रैली कर केंदर की नीतियों के खिलाप प्रदशन करेगी सिंग रॉली के बैढ़न में AICC सदस्य हरिकेश तिरपाठी ने केंदर सरकार को आड़े हातों लेते हुए कहा कि केंदर सरकार की जन विरोधी नीतियों को लेकर कॉंग्रेस 14 दिसंबर को दिल्ली में रैली निकाल कर विरोध प्रदशन करेगी देश का लोकतंतर खत्रे में हैं देश में महंगाई और बेरोजगारी बढ़ती जा रही है कॉंग्रेस पार्टी दोरा आर्थिक मंदी जैसे कई मुद्दो को लेकर केंदर सरकार के खिलाफ धरना दिया जाएगा तरपाथी ने भाजपा की केंदर सरकार पर आरोप लगाया है कि केंदर ने जनता से जो वायदे किये थे उन में से एक भी पूरा नहीं किया है भाजपा की असलियत जनता के सामने आ चुकी है भाजपा को केंदर की सक्ता में बैठे छे साल हो गए मोधी सरकार ने अपना एक भी वादा पूरा नहीं किया अनूर्बंदी ने उद्योगों को बरबात कर दिया लाखों लोग बिरूजगार हो गए और किसाना आत्मस्तिया करने को मजबूर हो गया पूरे रेश में आरा जबता का माहल बना हुआ है मजबूर की लिहारी में कटोती की जा रही है मजबूरों का काम तक नहीं मिल रहा है इसका उद्देश है कि 14 दिशंबर को भारत बचाओ रेली जो सोनिया जी के आमाहन पर राम लीला मैदान में गुने जा रही है उसी तैयारी रेली की तैयारी के उद्देश के लिए ही यहाँ पर यह बैठक बुलाई गई थी आप देख रहे है दखल नियूट